बिना किसी ग्रेवी से आज हम बनाएँगे बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी, यानी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आलू पालक की बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल है, आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। बिना मसाला पीसे बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है, आप इसे टिफ़िन में ले जा सकते हो। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी आलू palak ki sabzi को। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 10 से 15 छोटे आलू लिए हैं, जिसे बेबी पोटेटोज़ भी कहते हैं। बिल्कुल छोटे साइज़ के हैं। इन्हें मैंने एक बार अच्छे से धो लिया है, क्योंकि अभी ये नए आलू हैं ना, तो इन आलू में मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है। तो इन आलू को अभी हमें यहाँ पर बॉईल करना होगा। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी को गर्म कर लिया है। इसके अंदर हम ये आलू डाल देते हैं। तो इन आलूओं को हमें प्रेशर कुकर में कुक नहीं करना है। अगर आप प्रेशर कुकर में कुक करेंगे तो इस बात का ध्यान रखें कि आलू बहुत ज़्यादा से पक नहीं जाएँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे एट्टी परसेंट ही कुक किया है। अब क्या करते हैं, इनका छिलका निकाल लेते हैं। तो ये गर्म रहेंगे तभी आप इनका छिलका निकालिए ताकि आसानी से छिलका निकल जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये छोटे वाले आलू नहीं हैं तो आप बड़े आलू के भी पीस कर कर यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, लेकिन जो इसके पीस है थोड़े बड़े ही कीजिए। तो यहाँ पर देखिए एक आलू मैंने छील लिया है और सभी आलू का हम इसी तरह से छिलका निकाल लेंगे। तो अब इन आलूओं में मैं थोड़े से होल कर देती हूँ। तो जो बड़े साइज़ वाला आलू है ना, बस उसी में मैं होल कर रही हूँ, क्योंकि जो मेरे पास आलू हैं दो तरह के हैं, एक बहुत ज़्यादा छोटे भी हैं। तो जो छोटे वाले आलू हैं ना, उसे मैं इसी तरह से रहने दूँगी। अगर हम इसमें छेद करेंगे तो आलू टूट सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई के अंदर डाला है एक बड़ा चम्मच तेल। तेल को बढ़िया से गर्म होने देते हैं और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे आठ से दस कलियाँ लहसुन की। तो लहसुन मैं यहाँ पर बारीक बारीक काट कर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो लहसुन कूट कर भी डाल सकते हो। और अब हम डाल देते हैं आधी चम्मच राई और आधी ही चम्मच हम यहाँ पर जीरा डालेंगे। और इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च, जिसे मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है। अब चला लेंगे और हरी मिर्च, राई और जीरे को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी बनती है और फटाफट से बन जाती है। और अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच क्रश किया हुआ अदरक। अब इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से भून लेंगे, तब तक जो प्याज का कलर है ना अच्छा सा ब्राउन सा नहीं हो जाता। तो हमें यहाँ पर लहसुन और प्याज कच्चा बिल्कुल भी नहीं चाहिए, यानी हमें यहाँ पर लहसुन और प्याज दोनों बढ़िया से फ्राई किए हुए चाहिए। तब तक फ्राई करेंगे जब तक जो प्याज का कलर है ना चेंज नहीं हो जाता। तो बस इसी तरह से चलाते हुए फ्राई कीजिए इसे। तो चलिए यहाँ पर देखिए बढ़िया से सभी चीज़ें फ्राई हो चुकी है और इसमें से तेल भी अलग होने लगा है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच हींग। तो हींग आप ज़रूर से डालें, सभी सब्जियों में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया से आता है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी। केवल अभी हमें यहाँ पर हल्दी पाउडर ही डालना है, बाकी मसाले का यूज़ हम बाद में करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे ये आलू।
तो इन आलू को अभी हमें यहाँ पर भूनना होगा इन सभी मसालों के साथ। तो गैस का फ्लेम मैंने हाई किया हुआ है और कुछ कुछ देर में हम आलूओं को इसी तरह से चलाते रहेंगे, लेकिन कंटिन्यूसली इसे चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस थोड़ी थोड़ी देर में आप इसे हिलाते रहिए। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि आलू जो है बाहर से बढ़िया से भून जाए, यानी बाहर से थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। तो चलिए आलू कुछ देर भुनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं एक बड़े साइज़ का टमाटर। तो टमाटर को मैंने यहाँ पर बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है। तो टमाटर को भी अब हम इसमें मिक्स कर देंगे और अब हम यहाँ पर कुछ मसाले डाल देते हैं। हल्दी पाउडर तो हम पहले डाल चुके थे। तो अभी मैं इसमें डाल देती हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर। और इसी के साथ मैं एक बढ़िया से कलर के लिए यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसी के साथ नमक भी डाल देते हैं, तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले लीजिए। अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और मसालों को भी अभी हमें यहाँ पर पकाना होगा। तो मिक्स करने के बाद हम इसे कवर कर देंगे और कवर कर कर हम इसे कुछ देर के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि जो मसाला है ना ये भी बढ़िया से भून जाए। तो चलिए इसे कवर कर देती हूँ मैं। तो गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। तो कुछ देर के बाद आप देखेंगे मसालों ने तेल छोड़ दिया है, यानी जो मसाला है बहुत ही बढ़िया से यहाँ पर भून चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पालक, क्योंकि हम यहाँ पर आलू palak ki sabzi बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम पालक ली है। पालक को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद साफ़ पानी से धो लीजिए। इसके बाद आप इन्हें बारीक बारीक कट कर लीजिए। तो अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम इसे फिर से कवर कर देंगे और कवर करने के बाद हम पालक को भी यहाँ पर बढ़िया से गलने देते हैं। तो अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालना चाहें तो इस समय आप यहाँ पर थोड़े से पानी का भी यूज़ कर सकते हो, अगर आप हल्की सी पतली सब्जी पसंद करते हो तो। तो यहाँ पर देखिए चार से पाँच मिनट का समय हो चुका है, पालक भी बढ़िया से गल चुका है, मसालों ने तेल छोड़ दिया है। तो यहाँ पर ये सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर इस सब्जी को आप सुबह टिफ़िन में बनाना चाहते हो तो रात को ही आलू को उबाल करके रख लीजिए, इससे आपकी सब्जी जो है फटाफट से बन जाएगी। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। तो इस सब्जी में जो भी मसाले हैं आप अपने स्वाद अनुसार मैनेज कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है, तो बहुत ही बेहतरीन सब्जी हमारे यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।